दोस्तों, यहाँ पे टाटा की HBX जो एक micro-SUV हो सकती है, वो एक बार हमारे पास फिर से टेस्टिंग के दौरान इमेजेस में कैद हुई है और ये जो स्पाई शॉट्स हैं वो मेरे पास आए हैं और उनमें जो इसके डायमेंशंस और डिज़ाइन है वो काफ़ी हद तक ये पता चल रहा है कि ये कितनी बड़ी होने वाली है। तो आज आपके साथ मैं इसी वीडियो में यही डिस्कस करने वाला हूँ। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का autowhizz पे। मेरा नाम है हर्षित और आज हम बात करने वाले हैं टाटा की HBX के बारे में और इसके जो डायमेंशंस के बारे में हमारे पास थोड़ी सी डिटेल्स इसके स्पाई शॉट के थ्रू आ रही है, वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो दोस्तों, अब अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए फाइनली अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी इंतज़ार के। अब देखिए यहाँ पे जो इसका फ्रंट वाला स्पाई शॉट है उसमें हालांकि उतनी कोई डिटेल्स हमें समझ में नहीं आ रही है, केवल एयर इनटेक देखने को मिल जा रहा है, बोनेट सामने से देखने को मिल जा रहा है, ORVMs देखने को मिल जा रहे हैं। इसके अलावा सबसे मेन जो इसकी हेडलाइट्स है वो अभी आपको बता दूं कि केवल प्रोटोटाइप में ही यूज़ की जा रही है। इसके अलावा जब इसका प्रोडक्शन रेडी मॉडल आएगा तो एक्चुअल वाली जो इसकी हेडलाइट्स हैं वो यूज़ की जाएंगी। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा ये जो हमारे पास स्पाई शॉट आए हैं इसमें जो इसकी डिज़ाइन और इसके लुक्स देखने में लग रहे हैं HBX के, ये बहुत ज़्यादा सिमिलर लग रहे हैं जो इसका कॉन्सेप्ट मॉडल था उससे। और टाटा ने ये चीज़ कही भी थी इवन कि जो इसका एक्चुअल प्रोडक्शन रेडी मॉडल होगा उसकी डिज़ाइन ऑलमोस्ट 95% तक सेम होने वाली है। तो ये हमें लगता है वही सिनेरियो होने वाला है यहाँ पे। इसके अलावा आप देख सकते हैं साफ तौर पर जो HBX का हमारे पास स्पाई शॉट आया है उसमें इसका फ्रंट काफ़ी ज़्यादा मस्कुलर लग रहा है। हालांकि उतना ज़्यादा मस्कुलर नहीं लग रहा है जितना आपको किया कि सोनेट में और मैग्नाइट में देखने को मिल जाता है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा एग्रेसिव और काफ़ी बोल्ड लग रहा है देखने में। इसके अलावा जैसा मैंने आपको बताया कि इसमें आपको जो हेडलैम्प्स देखने को मिल रहे हैं वो जाहिर तौर पर इसके प्रोटोटाइप में ही यूज़ किए जा रहे हैं। एक्चुअल में इसमें आपको स्प्लिट हेडलैम्प्स देखने को मिल जाएंगे विद LED DRLs। तो ये इस तरीके का कुछ आपको हेडलैम्प का सेटअप देखने को मिल जाएगा। अगर बात करी जाए इसके बैक पोर्शन की और साइड पोर्शन की, तो जो पीछे वाला पोर्शन है वहां पे आपको LED टेल लैंप्स ही देखने को मिल जा रहे हैं, जो कि मेरे ख्याल से एक्चुअल में यूज़ किए जाएंगे, हो सकता है वही लगे हों। लेकिन इसके अलावा अगर प्रोडक्शन रेडी मॉडल की बात करी जाए तो वहां पे आपको बढ़िया से जो ट्रायंगुलर शेप के LED टेल लैंप्स देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा आपको बता दूं कि रियर वाइपर आप देख सकते हैं साफ तौर पर, उसके अलावा टेल गेट का जो हैंडल दे रखा है वो भी आप साफ तौर पर देख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमें इसके बैक पोर्शन में देखने को मिल जा रही हैं। जिस तरीके का आपको डिज़ाइन इसमें बैक के टेलगेट वाले स्लॉट में देखने को मिल जा रहा है सर्कुलर सा, उससे ये लग रहा है कि इसमें आपको रियर पार्किंग कैमरा जो है वो भी देखने को मिलेगा। अब इसके अलावा अगर साइड प्रोफाइल की बात करी जाए तो उतना डिज़ाइन एलिमेंट्स हमारे पास कुछ ऐसे खास नहीं आ रहे हैं। केवल आप इसमें इसका डोर हैंडल देख पा रहे हैं, ORVM देख पा रहे हैं। इसके अलावा जो इसमें आप व्हील्स देख पा रहे हैं वो सबसे मेन है। यहाँ पे 15 इंच के इसमें अलॉय व्हील्स देखने को मिल जा रहे हैं। और फाइनली देखिए आप इसमें जो आपको रियर स्पॉइलर है वो भी देखने को मिल जा रहा है। तो ओवरऑल ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिल जा रही हैं। और यहाँ पे एक चीज़ साइड प्रोफाइल में आप और नोटिस करिएगा, इसमें जो आपको रियर डोर हैंडल है वो देखने को नहीं मिल रहा है। तो मेरे ख्याल से जिस तरीके का आपको स्विफ्ट में देखने को डोर हैंडल मिलता है उसी तरीके से आपको जो है विंडो पेन पे ही देखने को मिल सकता है।
अब दोस्तों फाइनली अगर बात कर ली जाए इसके डायमेंशंस के बारे में, जैसा कि हमें इस स्पाई शॉट से देखने को मिल जा रहा है तो मुझे पर्सनली ऐसा लग रहा है जो महिंद्रा की के you we one hundred है, उसके जैसे आपको डायमेंशंस देखने को मिल जाएंगे, अराउंड उसी के जैसे देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा जो एस्प्रेसो है, हो सकता है कि उसके बराबर हो या फिर उससे थोड़ा सा बड़े हों, क्योंकि वो थोड़ा सा ज़्यादा छोटी गाड़ी है। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो जिसमें मैंने आपको टाटा HBX के बारे में बताया और इससे रिलेटेड दो नए स्पाई शॉट्स जो हैं वो शेयर किए आपके साथ, जिसमें इसका थोड़ा सा डायमेंशंस जो हैं वो क्लियर लग रहे हैं कि ये गाड़ी जो होने वाली है HBX, ये अराउंड किस गाड़ी के क्लोजेस्ट डायमेंशन में होने वाली है। तो अब आप मुझे बताइएगा नीचे कमेंट बॉक्स में आप क्या सोचते हैं टाटा की HBX के बारे में, और अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन या फिर सजेशन है मेरे लिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो finally at last, thank you for watching, drive safe and until next video, good bye.